हेलो गाईज, अक्स माइनस 3 होल क्यूब इज एक्वल टू माइनस 27, तो अक्स की वेल्यू क्या होगी? तो हमें यहाँ पर अक्स के जो 3 रूट है, क्योंकि यह 3 पावर का एक्वेशन है, तो सिधी सी बात है, अक्स के यहाँ पर 3 रूट से वो निकलने वाले हैं, तो वो तीनों रूट हम यहाँ पर निकालेंगे, तो इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, अक्स माइनस 3 का य होल क्यूब माइनस 27 प्लस के 27 is equal to 0 फिर अगली स्टे में आप लिखोगे x माइनस 3 होल क्यूब प्लस 27 है वो 3 का होल क्यूब होता है अब यहां पर हम फोर्मूला अप्लाई करेंगे यह दी a प्लस b जहां a का क्यूब प्लस b का क्यूब a q प्लस b क्यूब आपके पास हो तो हम इसको रख सकते हैं a प्लस b ब्रेक इट a स्कुराइर माइनस a b प्लस b स्कुराइर a मिन्स x माइनस 3 a वाली जगाएगा और यह जो 3 है यह b की जगाएगा तो आपको यहां पर रखना a प्लस b a मिन्स x माइनस 3 प्लस b b मिन्स 3 ब्रेक इट a स्कुराइर a मिन्स x माइनस 3 इसका होली स्कुराइर माइनस a a मिन्स x माइनस 3 इन्टो b b मिन्स 3 प्लस b स्कुराइर ठीक है is equal to 0 x माइनस 3 प्लस 3 यह cancel हो गए यहां रहेगा x यहां इस ब्रेक इट को पर ओपन करेंगे x माइनस 3 होली स्कुराइर से तो जो हो जाएगा x स्कुराइर माइनस 3 टू जा 6 x प्लस 3 स्कुराइर 9 यह जो 3 है इसको हम x और 3 दोनों से मल्टिप्लाइ करेंगे 3 इन्टू x 3 x नेगेटिव 3 x नेगेटिव नेगेटिव पोजिटिव 3 इन्टू 3 9 प्लस 3 स्कुराइर 9 is equal to 0 x ब्रेकेट एक्स स्कुराइर माइनस के 6 x और माइनस का 3 x तो यह हो गया माइनस का 9 x 9 9 और 9 यह हो गया प्लस का 27 is equal to 0 तो हमारे पास यहां दो फेक्टर हो गए पहला फेक्टर और दूसरा फेक्टर if x is equal to 0 one roots x is equal to 0 अगले जो root है वो क्वाड़िटिक एक्वेशन x स्कुराइर माइनस 9 x फ्लस 27 is equal to 0 यह quadratic equation है इसको निकालने के लिए अपर हम formula apply करेंगे x is equal to minus b plus minus root b square minus 4ac divide by 2a x is equal to minus b की जो value हो minus की 9 है minus 9 plus minus root b minus 9 square minus 4 into a a x square coefficient 1 into c constant value 27 divide by 2 into a a means x square coefficient 1 x is equal to minus minus plus 9 plus minus square root minus 9 square 81 minus 4 into 1 1 4 into 27 108 divide by 2 1s are 2 फिर x is equal to 9 plus minus 81 positive 108 negative minus करेंगे 8 minus 1 7 or 10 minus 8 2 minus 27 को हम लिखेंगे 3 into 3 into 3 into 3 into minus 1 divide by 2 यहां से यह square root से बाहर निकल जाएगा 9 plus minus 3 root 3 minus 1 root is equal to eta root minus 1 is equal to eta divide by 2 divide by 2 यहां इस के हमारे पास 3 root 3 eta divide by 2 यहां इस के हमारे पास 3 solution निकल करके हैं 3 roots है first root is real number second root is imaginary number and third root is imaginary number तो यहां पर एक real number है बाकी के दोनों जो roots है वो imaginary number है दोस्तों यूशन आपको अच्छे से समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना चैनल पर पहले बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना कर दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों